दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Kenneth Anderson की book the call of the maneater और उसकी स्टोरी चल रही है the evil one of Umbalmeru. उसका अगला पार्ट है। पिछले पार्ट में आपने देखा था कि Kenneth Anderson अपने एक दोस्त देवा को लेके गए थे अपने साथ, क्योंकि उनको खांसी आ रही थी सूखी, तो चमाला वैली का वेदर अच्छा था, यहाँ लेके आए थे। शिकार करने के लिए नहीं आए थे, लेकिन लाए थे अपनी राइफल साथ में। और जब यहाँ पे आए तो उन्होंने ये किस्सा सुना कि ये जो एक अननोन शैतान है, एविल वन, ये लोगों को मार रहा है। और उसके चलते पुलिस वालों ने एक इंसान को, जो वहाँ का प्रधान था और जादूगर भी था, उसको पकड़ा था। लेकिन किसी ने उसके खिलाफ गवाही नहीं दी, तो सात दिन बाद उसको छोड़ दिया गया। और जब पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने कहा, यहाँ से सीधे अपने घर जाना, कहीं मत जाना और बिना हमसे पूछे इस इलाके को मत छोड़ना, तो उसने जवाब दिया था, लोमड़ी चालाक है, लेकिन क्या वो सीआर से ज़्यादा चालाक है? उसके बाद सब इंस्पेक्टर सोच में पड़ गया था कि इसने मुझे लोमड़ी कहा है कि सीआर कहा है। उसके बाद ये जिस फॉरेस्ट रेस्ट हाउस में रुके हुए थे, उसके ऊपर जो रूफ थी उस पर चूहे भी थे और उसके ऊपर सांप भी थे। तो बाहर ये वरांडा में आ गए थे। अब आगे की कहानी सुनते हैं। अब इन्होंने लगा कि जो दद्दू, जो कि उस फॉरेस्ट रेस्ट हाउस के केयर टेकर हैं, उनका वर्जन तो हमने सुन लिया, लेकिन और भी लोगों का वर्जन सुनते हैं। तो और भी लोग को बुलाया, कॉफ़ी, बहुत सारे लोग आ गए और गपशप चलने लगी। अब एक सज्जन ने बोला कि वो जो एविल वन है, यानी कि शैतान है, श्रीमान जी, आप उसे कभी नहीं मार पाओगे। उसने पांच लोगों को मार दिया है और वो आपके सामने ही नहीं आएगा, तो आप उसको बंदूक कैसे मारोगे? अब उन्होंने कहा कि अगर वो आ भी गया तो आपकी गोलियां उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगी, हालांकि वो आपके सामने आएगा ही नहीं। और एक तो आप अजनबी हो, फॉरेनर हो, हम लोगों से अलग हो। अब उन्होंने कहा कि वो हम लोगों को जो ढूंढेगा वो कई बार छोटे से बीटल, छोटे से कीड़े के बराबर शेप में आ जाता है, पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है, वहाँ से हम लोग को देखता है, आदमियों को देखता है, औरतों को, बच्चों को, और जब उसे अपना शिकार नजर आ जाता है वो नीचे उतर के अपने असली रूप में आ जाता है और वो उस दुर्भाग्यशाली व्यक्ति को खा लेता है और नामो निशान भी नहीं छोड़ता है। और ये सिस्टम चलता ही रहेगा जब तक वो हम सब में से एक एक को अपना निवाला नहीं बना लेगा। और जब ये पूरी जगह खाली हो जाएगी तो ये जंगल उसका हो जाएगा। अब जब ये बातें बोली तो सबके सिर हिल रहे थे, यानी कि सबके सब अग्री कर रहे थे।
और एंडरसन अपने आप को हेल्पलेस फील कर रहे थे कि इतना बड़ा अंधविश्वास मैं तोड़ूंगा कैसे। अब ये कहना चाहते थे कि तुम लोग नॉनसेंस बातें कर रहे हो, ये कोई एविल वन नहीं है, कोई बहुत ही एंशियंट भूत नहीं है, ये या तो कोई tiger है या लेपर्ड है जो कि मैन ईटर बन गया है। अब एक आदमी बोलता है कि मैन ईटर से तो हमारा सामना पहले भी हो चुका है। जब मैं छोटा था तो उम्बल मेरू का जो साइड वाला इलाका है उसका निचले हिस्से में मैं आ रहा था और मेरे सामने tiger आ गया, वो भी मैन ईटर। किस्मत से मेरे हाथ में थी कुल्हाड़ी, मैंने मारी फेंक के और वो लगी उसकी आंखों के बीच में। और उस दिन से उस tiger का लिवर पानी बनना शुरू हो गया। और बोला यही वजह है कि आज ये घटना सुनाने के लिए मैं आपके सामने बैठा हूँ। और फिर वो हो हो करके हंसने लगा, हालांकि उसके मुंह में दांत नहीं थे। अब उसके बाद उसने बोला कि देखिए सर, ये कहानी दूसरी है। आप एक शिकारी हो, जंगल को जानते हो, जंगल में घूमते रहते हो, बहुत सारे tiger और लेपर्ड आपने मारे हैं, लेकिन क्या अपनी ज़िंदगी में आप किसी ऐसे tiger या पैंथर से मिले हो जो चलता तो है लेकिन पैरों के निशान ना छोड़ता हो? ये जो पांच शिकार उसने किए हैं, क्या कहीं पर भी एक खून की बूंद मिली है? क्या कहीं पर भी ड्रैग मार्क मिले हैं? अगर tiger या लेपर्ड ने शिकार को मारा है तो उसके पैरों के निशान भी मिलने चाहिए, खींचने के निशान भी मिलने चाहिए, वो तो हमेशा मिलते हैं। आप तो शिकारी हो, आप तो बेहतर जानते हो। अगर इस इलाके में एक tiger है तो क्या हमें उसके पग मार्क नहीं मिल रहे होते? क्या वो पहाड़ी नाला जहां पर धूल ही धूल है, क्या वहां पर पग मार्क नहीं मिलते? और जो कल्याणी रिवर के आसपास का गीला इलाका है, क्या वहां भी नहीं मिलते पग मार्क? और क्या सुबह और शाम उसके चिल्लाने वाली आवाज़ हम नहीं सुनते? सेम कहानी पैंथर के साथ भी होती है। आसपास में हालांकि एक दो हैं, लेकिन वो इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचाते। दोस्तों यहाँ पर मैं फिर बता दूं, पिछले वर्जन में मैंने बताया था कि लेपर्ड और पैंथर एक ही होते हैं, कोई फ़र्क नहीं होता। केवल जैसे पैंथेरा, उसे क्या जीनस बोलते हैं शायद उसको ना, तो पैंथेरा टिग्रिस tiger को बोलते हैं, पैंथेरा पार्डुस लेपर्ड को बोलते हैं, पैंथेरा लियो लायन को बोलते हैं, पैंथेरा ओंका जैगुआर को बोलते हैं, पैंथेरा अंसिया या ओंसिया स्नो लेपर्ड को बोलते हैं। इस तरह से सबके नाम है, सबके आगे पैंथर लगा है। लेकिन पैंथर लेपर्ड के मामले में ही यूज होता है, कभी tiger को पैंथर नहीं बोलते। वो भी जो मेलानिस्टिक लेपर्ड होता है उसको ब्लैक पैंथर बोलने लगते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि जो मेलानिस्टिक नहीं है उसको पैंथर नहीं बोलते। पैंथर नाम इसी के साथ जुड़ा है।
और जो जैगुआर होता है उसका भी जो मेलानिस्टिक वर्जन होता है, जो काला होता है, उसको भी ब्लैक पैंथर बोलते हैं। एक सज्जन ने कल कमेंट लिखा कि सर गूगल में बता रहा है कि पैंथर और लेपर्ड साइज के अकॉर्डिंग होते हैं, जो बड़ा होता है उसको पैंथर बोलते हैं और जो छोटा होता है उसको लेपर्ड बोलते हैं। गूगल, मैंने वो गूगल में जाके देखा, सच में लिखा है, लेकिन वो किसी वेबसाइट में लिखा है। देखिए, मैं यहाँ ये नहीं बोल रहा कि वो वेबसाइट गलत है कि सही है, कुछ ना कुछ आधार पर ही लिखा होगा। लेकिन आपको एक बात बता रहा हूँ कि कभी भी कोई बात अगर किसी वेबसाइट में लिखी है तो आप उसको एक बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर ना मान लें। मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूँ, मेरी बहुत सारी वेबसाइट है, हालांकि वाइल्ड लाइफ की कोई मेरी वेबसाइट नहीं है। अब जैसे जंगली रिजॉर्ट डॉट कॉम है, ये मेरी ही बनाई वेबसाइट है। या रिसेंटली मैंने गिफ्ट की थी दीपक को शाह विला कॉर्बेट डॉट कॉम, मैंने अपने हाथ से ही बनाई है। ऐसी बहुत सारी मेरी वेबसाइट हैं। चयन होटल्स डॉट कॉम पर जितनी वेबसाइट लिस्टेड है वो सब मेरी बनाई है, और भी कई हैं जो नहीं वहाँ लिस्टेड है। तो अगर मैं कोई चीज़ लिख देता हूँ और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के बाद वो ऊपर आ जाती है, टॉप पे आती है, तो गूगल उसके उस टॉप वाली वेबसाइट के हिस्से को निकाल के भी दिखाने लगता है। ज़रूरी नहीं है कि वो बात सच हो। यहाँ मैं बार बार बोल रहा हूँ, मेरा ये दावा उस वेबसाइट के लिए नहीं है, मेरा अपनी वेबसाइट के लिए दावा है कि अगर मैंने किसी वेबसाइट पर कुछ लिख दिया और वेबसाइट सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के बाद ऊपर आ गई, जो बात मैंने लिखी वो मेरा मत है, जरूरी नहीं। जैसे मैंने ये जो मधुमक्खी और इत्र वाला कल मैंने किस्सा बताया था कि ऋचा मिश्रा जी हैं, उन्होंने, मैंने अपने पिछले वीडियो में ऋचा शर्मा नाम बोल दिया था उनका, उन्होंने बोला भैया बहुत अच्छा लगा आपने मेरा नाम लिया, लेकिन उन्होंने कहा मेरा नाम ऋचा शर्मा नहीं ऋचा मिश्रा है। उन्होंने बताया था कि जो मैंने अपनी सफारी वाले वीडियो में शेयर किया है कि भाई आप जंगल सफारी करने जाएं तो परफ्यूम ना लगाएं, बाकी तो जानवर तो दूर डिस्ट्रैक्ट होता ही है, एक जो नुकसान होता है कि मधुमक्खी बहुत ज़्यादा सूंघ लेती हैं, उनकी सूंघने की पावर इतनी ज़्यादा होती है कि वो कैंसर सेल्स को भी बॉडी में सूंघ लेती हैं, मेडिकली यूज़ किया जाता है। तो वो जब आती हैं तो उनको फूलों की खुशबू को सूंघने की आदत होती है, तो उनको लगता है यह फूल है, यहाँ से हमको पराग मिलेगा जो हमारे शहद काम आएगा, उस पर झपटती हैं। ये बात अपने दो तीन वीडियो में मैंने बोली थी, और जहाँ तक मेरा ख्याल है कि सबसे पहले मैंने बोली थी, मैंने किसी भी यूट्यूब के वीडियो में सुना नहीं था, मैंने पढ़ के रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके बताया था। वो बता दूं मैंने किस वीडियो में बोला था, जब मैं यहीं पे जो एक भालू का हमला हुआ था, दो जिनके ऊपर दो लेपर्ड ने हमला कर दिया था, मैं एम्स हॉस्पिटल भी गया था, जब मैं लौट रहा था तब मैंने ये बात बोली थी। फिर एक दो वीडियो में और बोली थी। मेरे बाद कुछ यूट्यूबर्स ने रिपीट किया है, लेकिन आप वीडियो की डेट देखोगे तो मेरे बाद है। तो अगर मैं उस बात को लिख दूं तो ये हंड्रेड परसेंट फैक्ट नहीं है, हालांकि ऋचा मिश्रा जी ने उसको आजमा लिया तो फैक्ट ही समझ लीजिए, लेकिन अगर मैं किसी वेबसाइट पे लिखूं तो ऊपर आ जाएगा अगर मैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करूंगा, लेकिन ये मेरा मत है।
जरूरी नहीं कोई इससे दूसरा मत भी हो सकता है। तो ये जो बात गूगल पे आ रही है, मेरे मत के हिसाब से गलत है कि पैंथर बड़े साइज के वाले को पैंथर बोलते हैं, छोटे वाले को लेपर्ड बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा पर्सनल मानना है, जो मैंने थोड़ी बहुत अपने काम चलाऊ नॉलेज से जो आर एन डी कर रखी है, मेरा ये मानना है कि हनुमान जी को बजरंगबली बोलते हैं तो कुछ मेरे ख्याल से तो मैं जब 99% मेरी आदत बचपन से बजरंगबली बोलने की है और कहीं लिखना होता है तो हनुमान जी, तो मुझे तो नहीं पता कि हनुमान जी को कब बजरंगबली बोलना है, कब उनका कौन सा रूप है जो बजरंगबली है। सारे ही रूप मेरे ख्याल से हनुमान जी हैं, सारे ही बजरंगबली हैं, मेरी व्यक-, अपनी व्यक्तिगत धारणा के अनुसार। तो पैंथर भी ऐसा ही है, किसी को भी पैंथर बोल दो, किसी को भी लेपर्ड बोल दो। पहले लोग बोलते थे, आजकल यह है कि लेपर्ड ज़्यादा बोलने लगे हैं और जो ब्लैक पैंथर हो जाता है उसको ब्लैक लेपर्ड नहीं बोलते, ऐसे चल गया है। जैगुआर में भी ब्लैक वाले को ब्लैक पैंथर बोलते हैं। तो ये मैंने क्लैरिफाई किया क्योंकि उन्होंने कमेंट में लिखा, कमेंट में इतना सारा क्लैरिफाई करना पॉसिबल नहीं हो पाता, इसलिए वीडियो में बोल देता हूँ, कभी कुछ याद आता है तो। अब इन्होंने बोला कि वो जो बूढ़े थे, उन्होंने बोला कि दोरायु आपको एक दोरायु थोड़ा रेस्पेक्टेड वर्ड मुझे लग रहा है शायद कन्नड़ में या तेलुगु में, तो दोराई आपको एक बात और पता है कि पैंथर यहाँ गिने चुने हैं। अगर पैंथर होता है तो बहुत दूर तक अपने शिकार को खींच के नहीं ले जाता, क्योंकि उसके अंदर इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती कि अगर उसने भारी भरकम जानवर मारा है तो tiger तो खींच भी ले जाता है दूर तक। उसके अलावा उन्होंने एक और एग्जाम्पल दिया कि जो कार्निवोरस जानवर होते हैं, लेपर्ड या tiger, ये जनरली धुंधलके में काम करते हैं, या तो शाम को, शाम होने वाली है या सुबह होने वाली है। और ये जो पाँच के पाँच अटैक हुए हैं, ये भरी दोपहरी में हुए और उस टाइम पर जब अच्छी खासी गर्मी थी, और वो टाइम जबकि ये कार्निवोरस एनिमल आराम करना पसंद करते हैं। आप उस बात को एक्सप्लेन नहीं कर सकते दुरायु, लेकिन मैं कर सकता हूँ कि हमारे पास एक बुरी आत्मा है जो कभी भी प्रकट हो जाती है, कभी भी गायब हो जाती है। तो दुरायु, मेरी आपको सलाह है कि आपकी बंदूकें कुछ भी नहीं कर पाएंगी उस मॉन्स्टर के सामने। तो मेरी सलाह तो ये है कि आप यहाँ से चले जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि वो आपसे भी नाराज़ हो जाए और आपको भी ले जाए अपने साथ। और ये बोलते बोलते उस बूढ़े आदमी ने पिचकारी मारकर पान थूका। बढ़िया निशाना लगा जो सामने वाली दीवार थी। जो उसने बात बोली थी उसकी सहमति में सबके सिर हिल रहे थे। देव और एंडरसन नागपटला की तरफ लौट रहे थे। उस बूढ़े आदमी के शब्द एंडरसन के कानों में गूंज रहे थे कि किस तरह का जंतु है, किस तरह का जानवर है, ना तो पग मार्क छोड़ता है, ना कि खून के निशान छोड़ता है, और तो और खींचने के निशान भी नहीं छोड़ता। पूरी तरह से साइलेंस के साथ काम करता है और भरी दोपहरी में काम करता है। अपने पूरे कैरियर में एंडरसन ने इस तरह का जानवर नहीं देखा था।
हालांकि वो जानते थे ये कोई बुरी आत्मा नहीं है, है तो कोई जानवर ही, लेकिन कुछ ना कुछ कारण तो सामने आएगा। अब जो पांच के पांच मर्डर किए गए थे वो एक निश्चित समय अंतराल पर नहीं किए गए थे, और जिस तरह से मर्डर किए गए थे वो गायब किए गए थे, और जब भी किए गए थे दोपहरी के बाद किए गए थे। जहां किए गए थे वहां कोई दूसरा गवाह भी नहीं था। अब कोथांडा रेड्डी की बात अलग है कि वो घने जंगल में थे। बैम्बू कटर जहां काट रहा था वहां थोड़ी दूर पर आदमी थे, लेकिन वो अकेला था। लेकिन वो जो गधे वाला व्यापारी गायब किया गया था उसके गधे उसके सामने थे, लेकिन वो बेजुबान थे, वो गवाही नहीं दे सकते थे। अब जब गधों के सामने उसके मालिक को ले जाया गया तो गधों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया गया, और वो गधे इतनी बेकाबू होकर परेशान भी नहीं हुए कि वो भागते हुए चले जाए, नॉर्मल चाल से चल के गए थे। अगर वो डर गए होते tiger को देख के तो सारे अलग अलग डायरेक्शन में भागे होते, वो सारे एक साथ ही चल रहे थे, थोड़े से बिखरे हुए थे। अब ये लोग फॉरेस्ट बंगले आ गए और इन्होंने अपना लंच तैयार किया। देव ने मुझे बोला जॉक, वो 28 साल से मुझे जॉक ही बोल रहा था। अब उसने कहा जॉक तुम्हें क्या लगता है ये क्या हो सकता है, tiger है कि पैंथर है? अब एंडरसन ने जवाब दिया कि देव ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन शायद ये tiger या पैंथर नहीं है, ये कोई दूसरा ही जानवर है। अब ना तो इस इलाके में इंडियन बाइसन है, ना ही जंगली हाथी है। अब एक ही जानवर बचता है जो कि बिना प्रोवोकेशन के हमला कर दे, और वो है भालू। अब जब देव ने पूछा कि एंडरसन ये कौन सा जानवर हो सकता है, क्या ये tiger हो सकता है या ये लेपर्ड हो सकता है और या फिर हो सकता है स्लॉथ बेयर। लेकिन फिर इन्होंने कहा कि स्लॉथ बेयर तो थोड़ा सा सनकी और बेवकूफ़ टाइप का होता है, वो इतना चालाक कब से होने लगा कि निशान भी ना छोड़े। और दूसरी बात, भालू बॉडी को कैरी करके नहीं ले जाता, वो वहीं बैठ के खाता या छोड़ के चला जाता। अब लंच करने के बाद देव से केनेथ ने कहा कि मैं इस मिस्ट्री को सॉल्व करना चाहता हूँ, एक बात बताओ, क्या लीला तुम्हें दस दिन यहाँ रुकने में ऑब्जेक्शन करेंगी? लीला देव की वाइफ का नाम था। अब ये सुन के देव बड़े उत्सुक हो गए, क्योंकि जब से उन्होंने इस एविल वन के बारे में सुना था, उनकी वो खांसी जिसको कि ठीक करने के लिए वो यहाँ आए थे अपने आप गायब हो गई थी। अब देव ने अपनी पत्नी को लेटर लिखा कि हमने बोला था हम इतने दिन रुकेंगे, लेकिन हम ज़्यादा दिन रुकने वाले हैं। लेकिन उन्होंने कारण नहीं लिखा, ताकि देव की वाइफ को यही लगे कि खांसी ही वो वजह है जिसकी वजह से वो अपना स्टे बढ़ा रहे हैं। तीन बजे के आसपास ये वापस जंगल में पहुंच चुके थे और निशान ढूंढने की कोशिश कर रहे थे tiger के, लेकिन मिला कुछ नहीं। ये चौथे माइलस्टोन तक गाड़ी से पहुंचे और उसके बाद जंगल में उतर गए। करीब दो फरलॉन्ग्स वॉक करने के बाद एक वाटर पॉइंट पर पहुंचे जिसका नाम था नरसिम्हा चेरुवु। अब जो उस वाटर पॉइंट के किनारे थे जहां पर कीचड़ था, जहां पर पगमार्क हमेशा मिलते हैं, क्योंकि कोई ना कोई जानवर पानी पीने आएगा और अगर tiger आएगा तो उसके पगमार्क मिलने चाहिए, लेकिन नहीं मिले। निशान मिले एक पैंथर के, यानी कि लेपर्ड के, और डियर के तो निशान मिलने ही थे। अब जब ये वापस लौटे तो रोड से नहीं, कल्याणी रिवर के किनारे किनारे चल के आए। यहाँ पर इनको एक दूसरे पैंथर के निशान भी मिले। ये काफ़ी बड़ा लेपर्ड था और ये वो वाला लेपर्ड नहीं था जो कि नरसिम्हा चेरुवु यानी कि वाटर पॉइंट पे मिला था। दोनों अलग अलग पैंथर या लेपर्ड थे। दोस्तों, कल फिर किसी ने कमेंट लिखा है उस पर कि पैंथर बोलते हैं जैगुआर को। मैंने पिछले वीडियो में भी क्लैरिफाई किया था कि ब्लैक पैंथर जैगुआर को भी बोलते हैं और ब्लैक पैंथर लेपर्ड को भी बोलते हैं। उनमें जो मेलानिस्टिक हो जाता है उसको ब्लैक पैंथर बोला जाता है, लेकिन पैंथर और लेपर्ड अलग अलग जानवर नहीं होते हैं। और जब इन्होंने पगमार्क देखे तो इनको लगा कि शायद ये वही बड़ा वाला पैंथर है जिसकी आवाज़ इन्होंने रात में सुनी थी। अब एक बात इनके समझ में आ चुकी थी कि इस जंगल में tiger नहीं है। दो पैंथर तो इनकी निगाह में आ ही चुके हैं और हो सकता है कि और भी पैंथर हों। अब इनको लगा कि इन दो पैंथर में से क्या एक मैन ईटर है? जवाब अगर हाँ में हो तो फिर जो पांच आदमी गायब हुए वहां पर लेपर्ड के पग मार्क क्यों नहीं मिले? अब अगर पैंथर ने उन लोगों को मारा होता तो उसके पास इतनी पावर नहीं होती कि वो दूर तक अपने शिकार को ड्रैग करके ले जाए। तो या तो वो थोड़ा बहुत वहीं खा लेता है या आसपास किसी झाड़ी में किसी पेड़ पर छुपा देता है। अब अगले दिन ये सेवन माइल्स इन्होंने वॉक किया और पहुंच गए पुली बोनू, और जहां पर बांस काटने वाले अपना कैंप लगा के रहते थे वहां पर इन्होंने इंक्वायरी करी। अब कोई भी प्रॉपर जवाब नहीं दे पा रहा था और सबकी यही मान्यता थी कि कोई ना कोई भटकती आत्मा वहां पर है और वही ये वारदात कर रही है। अब इन्होंने कल्याणी रिवर का किनारा भी सर्च किया, आसपास के फुटपाथ भी सर्च किए और जो वाइल्ड ट्रेल थे, जंगल में जाने के रास्ते थे, उनमें भी रिसर्च और सर्च दोनों करी। अब ये उस रास्ते पर भी गए कि जहां वो व्यापारी जो कि अपने गधे लेकर गया था उसने अपना रास्ता अलग किया था। फिर ये उस तालाब के किनारे भी गए जहां पर पहला शिकार कोथांडा रेड्डी गायब हुआ था। एक दूसरा पुल भी था और पहले वाला और दूसरा पुल।
जहां से जाने के रास्ते थे वो एक वाई शेप का रास्ता बना रहे थे, जहां से दो रास्ते कटते थे। अब ये सात मील चल के आए थे और वो जो दो तालाब थे उनके जो रास्ते थे, जो वाई का शेप बन रहा था, दोनों रास्ते इन्होंने खोज डाले। अब जब इन रास्तों पर ये चले तो वो रास्ता जो कि उम्बाल मेरू की तरफ जा रहा था, वहां पर इनको मिले पहली बार पग मार्ग, और वो पग मार्ग थे Tiger के। निशान तो पुराने थे, लेकिन इसने एक बात पक्की कर दी कि इस इलाके में Tiger है। अब जो वाई सेक्शन का दूसरा रास्ता था उसमें इनको पैंथर के निशान मिले और निशान मिले हाइना के, लेकिन नहीं मिले निशान Tiger के। अब देव ने पूछा कि ये वारदात क्या हाइना कर रहा है? तो उन्होंने सोचा और फिर जवाब दिया नहीं। Kenneth Anderson ने कहा कि उनका कई बार हाइना से सामना हुआ है और आदमी को वो नुकसान नहीं पहुंचाते, और देखा जाए तो आदमी से डरते भी हैं। दोस्तों यहाँ मैं क्लैरिफाई कर दूं, आदमी मतलब बड़े आदमी, बच्चों को हाइना बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। हमेशा से स्टोरीज रही है कि हाइना गांव के पास से बच्चों को उठा के ले जाते थे, लेकिन मेल अडल्ट बड़े आदमियों से हाइना बचते हैं। जनरली हाइना Tiger और पैंथर के शिकार को खाते हैं या फिर ऐसे जानवर को खाते हैं जो अपने आप मर गया हो। तो बोले मैंने सुना है कि हाइना कई बार कब्र गाहों से कब्र खोद के खा जाते हैं, मरे हुए जानवर खाते हैं, और कहीं पर सुना है मध्य प्रदेश के गांवों से कि बच्चों को उठाने की वारदात मध्य प्रदेश में हाइना ने की है। लेकिन साउथ इंडिया में इस तरह की कोई भी वारदात हाइना ने की हो, ये एंडरसन ने कभी नहीं सुना था। तो साउथ इंडिया में जो हाइना खाना खाते थे, बचा खुचा शिकार जो किसी दूसरे जानवर का हो, अपने आप मरा हुआ जानवर या छोटे जानवर, खरगोश, चूहे, इस तरह के जानवर जिनको अचानक से धोखे से ये पकड़ लेते हैं और खा लेते हैं। कहीं कहीं सुनने में आया है कि गांव में भेड़ बकरी पर भी हाइना ने हमला किया है। जब ये लोग फॉरेस्ट बंगलो पहुंचे तो थक के बुरी तरह से चूर हो चुके थे, क्योंकि उस दिन ये चल चुके थे अठारह मील। अब उस रात ये इतने घोड़े बेच के सोए कि जब सुबह उठे तो देखा आसमान में सूरज ऊपर आ चुका है। तीन दिन के बाद इनके जो बांस काटने वाले दोस्त बन गए थे, उनमें से एक ने एक ऐसा क्लू दिया जिससे इनको लगा सुराग एविल वन के बारे में। अब हुआ यह था कि जो इनको इलाके मिलते थे जहां पर ये बांस काट सकते थे, एक जगह जहां ये बांस काट कर उसको गिरा चुके थे और इनके कॉन्ट्रैक्टर ने बोला था कि अब चलो दूसरी जगह, वहां का बांस गिराना है। वो ऐसी जगह जहां पर कॉन्ट्रैक्टर को बांस काटने की अथॉरिटी थी, और ये वो जगह थी, वो जो वाई का शेप बन रहा था पूली बोनू से जाने वाला, उसकी जो राइट वाली ब्रांच थी उसका ऑलमोस्ट आखिरी हिस्सा। ये जगह चमाला वैली की बाउंड्री थी और इस जगह पर छोड़ा था सुराग एविल वन ने, यानी कि भटकती आत्मा ने। अब गवर्नमेंट क्या करती है कि बांस के जो अलग अलग झुरमुट होते हैं उनका ऑक्शन करती है और जो कॉन्ट्रैक्टर सबसे ऊंची बोली लगाता है उसको अधिकार मिल जाता है उस बांस के झुरमुट को या उस इलाके के बांस के झुरमुट को काटने का। अब ये सारा मामला होता है पैसे का और कॉन्ट्रैक्टर किसी भी तरह से वक्त बर्बाद नहीं कर सकता। इसलिए जैसे ही एक इलाके में बांस कट जाते हैं, कॉन्ट्रैक्टर अपने लेबरर्स को फौरन भेज देता है दूसरी जगह, ताकि दूसरी जगह काम शुरू हो जाए। अब जब अपना काम ख़त्म करके या अपना काम करके बांस काट के लोग अलग अलग जगह पर आराम कर रहे थे, तो एक वर्कर ने देखा कि एक चट्टान के ऊपर चेहरा दिख रहा है tiger का। वो लेबरर भाग गया। अब बैम्बू कटर्स वहां से भाग गए और बार बार समझाने पर भी वहां रहने को राजी नहीं हुए। उन्होंने कहा, भैया हम बारह मील चलने को तैयार है रंगमपेट के लिए, लेकिन हमें यहाँ पर अपनी जान नहीं गंवानी। हम सुबह आ जाएंगे, बांस काटेंगे, शाम को चले जाएंगे, क्योंकि जान है तो जहान है। लेकिन ठेकेदार नहीं माना। बोला, अगर तुम लोग रोज पैदल जाओगे, ढाई घंटे आने में, ढाई घंटे जाने में, इसका मतलब पाँच घंटे का मेरा नुकसान होगा और बांस कम कटेंगे। अब लेबरर्स भी अपने भी आ गए थे। उन्होंने ठेकेदार से कहा कि अगर आप नहीं मानोगे तो हम अपनी यूनियन बना लेंगे और काम ही नहीं करेंगे, फिर आप बांस काट ही नहीं पाओगे। उन्होंने बोला कि आपके लिए बांस काटना और पैसे का इंतजाम करना इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है हमारी अपनी जान। अब कॉन्ट्रैक्टर बोला, वो मान जाएगा कि ये लोग डेली रंगमपेट चले जाएं, लेकिन कुछ दिहाड़ी में कम कर लो। लेकिन आदमी थे कि अपनी बात पर अडिग थे। उन्होंने कहा, दिहाड़ी पूरी चाहिए, दिहाड़ी कम मिलेगी तो हमें बचेगा ही क्या। अब मन ही मन कॉन्ट्रैक्टर ने सोचा कि यार मान जाता हूँ, क्योंकि कहीं भी लेबरर्स मिलेंगे नहीं, आदमी मिल नहीं रहे, केवल यहाँ नहीं पूरे विश्व में, फिर मेरा काम कैसे होगा। अब कॉन्ट्रैक्टर ने सोचा कि इस tiger की वजह से मेरा बहुत नुकसान हो रहा है पैसे का, और मेरी बद्दुआ ऐसे लगेगी और ये पक्का बहुत बुरी मौत मरेगा। अब कॉन्ट्रैक्टर ने बात मान ली थी। शाम के टाइम पे सारे लेबरर्स और खुद कॉन्ट्रैक्टर रंगमपेट लौट आए। आते वक्त उनको उस नागपेटला फॉरेस्ट रेस्ट हाउस के गेट के सामने से गुजरना था, जहां पर एंडरसन और देव रुके हुए थे। सारे के सारे एंडरसन से मिलने अंदर आ गए और जिस आदमी ने tiger देखा था उसने बताया कि साहब मैंने देखा है tiger. अब कॉन्ट्रैक्टर ने भी अपना दुख एंडरसन को सुनाया। अब ये जानकर एंडरसन को बड़ी खुशी हुई कि जो ये शिकारी है कोई भटकती आत्मा नहीं है, कोई एविल वन नहीं है, जैसा कि इनको शक था, एक tiger है। अब tiger ने अगला ही दिन चुन लिया स्ट्राइक करने के लिए। जिस जगह पर tiger दिखा था उस इलाके को छोड़कर इन्होंने अलग अलग जगह पर काम करना शुरू किया।
और एक मिस्त्री जो कि फोरमैन था, उसने कहा था, खाना खाएंगे इमली के पेड़ के नीचे, और वो अपने मुंह से सीटी बजा देगा। लंच के लिए एक घंटे का टाइम एलोकेट किया गया था और करीब करीब एक घंटा हो चुका था। अब उन्होंने सब्जी और चावल खा लिया था, अपने बर्तन धोए उस मटमैले पानी में एक जगह बैठ के कोई पान खा रहा था, कोई ऊँग रहा था। अब मिस्त्री ने यानी कि फोरमैन ने सीटी बजाई कि अब लंच का वक्त ख़त्म, काम पर लौट जाओ। और उसके बाद पूरे जंगल में आवाज़ गूंजने लगी बांस काटने की। लेकिन उस आदमी ने जो Tiger देखा था उसकी कहानी ने सबको अलर्ट कर दिया था। अब सारे के सारे काम तो कर रहे थे, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा चौकन्ने थे। अब उस व्यक्ति की जिसकी की जान पर आज मौत आने वाली थी Tiger के द्वारा, वो भी यही कर रहा था, बांस काट रहा था, चारों तरफ देख रहा था, बहुत ज़्यादा अलर्ट था। तभी उसे पास के बांस से कुछ हरकत सी महसूस हुई और देखा तो हरी भूरी आंखें उसे घूर रही थी। अब जैसे ही Tiger उसके ऊपर कूदा, उसने अपना कोयठा यानी कि वो अपना हथियार चलाया। अब जैसे ही Tiger को मालूम चला कि उसके शिकार ने उसे देख लिया है और वो बचाव करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अब Tiger हवा में था और इसने भी अपना हथियार घुमा दिया था, लेकिन Tiger ने अपनी पीठ को झटका दिया और थोड़ा पहले ही लैंड हो गया। तो उससे जो उसने अपना हथियार चलाया था वो Tiger को लगा नहीं। Tiger को अपने शिकार पर छुप कर वार करने की आदत है, उसे आदत नहीं है कि कोई उसका विरोध करेगा, और अगर कोई विरोध करता है तो Tiger डरता है। जैसे ही Tiger नीचे गिरा, दोबारा उछलने को हुआ, उसे लगा ये व्यक्ति मुझ पर दोबारा हमला करेगा। उसने अपनी पूंछ घुमाई और झाड़ियों में गायब हो गया। अब वो आदमी जोर जोर से चिल्लाने लगा, अय्यो अय्यो पिल्ली पिल्ली, यानी कि बचाओ बचाओ, Tiger Tiger. अब सारे वर्कर्स उसको ढूंढने के लिए निकल पड़े। वो भी इमली के पास छुप गया और सारे भी पूरे में भगदड़ मच गई और सारे इमली के पेड़ के पास जमा होने लगे। और कॉन्ट्रैक्टर जो उस टाइम पर ऊँग रहा था, अचानक से उठा और देखा भगदड़ मची हुई है और सारे लोग उसके ही पास आ रहे हैं। दोस्तों, इस पार्ट में इतना ही, अगले पार्ट में कवर करेंगे बाकी की स्टोरी। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.